सो हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका अपने चैनल Let's Unbox पे। और आज की वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूं एक stylus पेन का। इस stylus पेन को मैंने लिया है अपने आईपैड के लिए। तो यहाँ हम चेक करेंगे कि क्या ये Apple Pencil का अल्टरनेटिव बन सकता है या नहीं, और इतने कम बजट में हमें एक अच्छा stylus पेन मिलता है या नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि मेरे वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। सो now let's unbox. तो इस प्रोडक्ट को मैंने मंगाया है अमेज़ोन से और ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आया है। कुछ खास प्रोटेक्टेड तो नहीं है, लेकिन इतने कम बजट में हम इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। तो इस पैकेट के अंदर दिया गया है हमें इस stylus का बॉक्स, और ये बॉक्स एक नॉर्मल पेन के बॉक्स की तरह ही है। तो यहाँ इस बॉक्स के ऊपर ब्रांडिंग दी गई है ELV की। साथ ही इस बॉक्स के ऊपर इसकी सारी डिटेल्स को चिपकाया गया है। तो यहाँ पे हम डिटेल्स को पढ़ते हैं। तो यहाँ ये पेंसिल हमें वाइट कलर में देखने को मिलती है। साथ ही ये मेटल बॉडी है और इसके अलावा इसकी जो लेंथ है वो 13.8 सेंटीमीटर की है। यहाँ इसका वेट है 19 ग्राम्स और साथ ही इसका कंट्री ऑफ ओरिजिन इंडिया है। बात की जाए इसके एमआरपी की तो वो है 1499 रुपीज़, बट आपको 1499 रुपीज़ पे करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसे बाई किया है 299 रुपीज़ में अमेज़ोन से, तो आप भी इसे 300 रुपीज़ में बाई कर सकते हैं। तो अभी पेन को बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पेन का लुक आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा लुक दिया गया है और साथ ही यहाँ पे छोटी सी ELV की ब्रांडिंग दी गई है। और यहाँ जो इसका कैप है वो मैग्नेटिक है, यहाँ मैग्नेट से ये चिपक जाता है। यहाँ मेटल बॉडी दी गई है और साथ ही यहाँ कैप में मैग्नेट दिया गया है। आप देख सकते हैं इसे किस तरीके से आप बंद कर सकते हैं आसानी से। यहाँ stylus पेन का जो सामने का हिस्सा है वो एक डिस्क शेप में आता है और इसके साथ ही हमें यहाँ पे इसकी एक एक्स्ट्रा निब दी गई है इसके बैक साइड में। तो यहाँ मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ, आप इसे बड़े ही आसानी से ऐसे ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे ये एक्स्ट्रा निब दी गई है जिसको आप इसमें अटैच कर सकते हैं जब आपकी ये निब पुरानी हो जाए। तो चलिए अभी ट्राई करते हैं कैसा रिस्पॉन्स है इसका, पाम रिजेक्शन और बाकी सारी चीज़ें भी चेक करते हैं इस पेन की। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैं इससे लिख रहा हूँ, यहाँ लिखने में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। और जहाँ तक बात है पाम रिजेक्शन की, तो यहाँ पाम रिजेक्शन का फीचर आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ मैंने काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ की इस पेन से और काफ़ी देर तक यूज़ किया और मुझे यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। पाम रिजेक्शन उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन इतने बजट में हमें एक अच्छा stylus पेन मिल रहा है। और साथ ही मैंने इसे फ़ोन स्क्रीन पे भी यूज़ किया है, तो वहाँ फ़ोन में भी आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही मेटल बॉडी होने की वजह से आपके आईपैड में ये साइड से इस तरीके से आप इसे चिपका भी सकते हैं।
लेकिन ये पूरी तरीके से चिपका नहीं रहेगा ज़्यादा टाइम तक। अगर आप इसे थोड़ा भी मूव करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से गिर जाता है। यहाँ आपको इस बात का ध्यान रखना होगा। इसके अलावा मेरे आईपैड में जो कवर है उसमें Apple Pencil रखने के लिए जगह दी गई है, वहाँ भी आप इसे फ़िट कर सकते हैं। ये थोड़ी सी टाइट फिट होती है लेकिन इसमें आप उसे फ़िट कर सकते हैं। अब ओवरऑल बात की जाए इस पेंसिल की तो 299 के बजट में ये पेंसिल मुझे काफ़ी पसंद आई है। अभी तक मुझे इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। मैंने इसे काफ़ी देर तक यूज़ किया है और साथ ही इसमें एक एक्स्ट्रा निब भी मिल जाती है आपको। तो 299 के बजट में मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा बेहतर ऑप्शन आपको मिलेगा। अगर आप बजट में एक स्टाइलस ख़रीदना चाहते हैं अपने पेन या आईपैड के लिए और छोटे मोटे काम करने चाहते हैं उससे, तो आप इस पेन को डेफिनेटली ख़रीद सकते हैं। इस प्रोडक्ट को आप अमेज़ोन से बाई कर सकते हैं। मैं प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से जाके आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो ये था ओवरऑल रिव्यू इस स्टाइलस पेन का। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें अपना feedback कमेंट सेक्शन में, और साथ ही अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वहाँ आप पूछ सकते हैं। शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, साथ ही सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल Let's Unbox को। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much for watching.